इसके अंदर बोला है कि as to whether the requirement of having minimum 3 years of practice for appearing in the examination of civil जज junior division which was done away by this court in the case of All India Judges Association and others, uh, needs to be restored and if so by how many years. इसका मतलब यह है कि पहले नमस्कार दोस्तों, अभी रिसेंटली Supreme Court ने एक बहुत बड़ा क्लैरिफिकेशन दिया है। तो आप सभी लोग जो लोग judiciary की तैयारी कर रहे हैं और जो लोग अपना judiciary के अंदर जो हमारा अलॉटमेंट होता है और हमारा जो प्रमोशन होता है और जो यहाँ पे कैडर बने हुए हैं और जो कोटा बने हुए हैं जजेस बनने के लिए, प्रमोशन होने के लिए, यहाँ पे Supreme Court ने एक बहुत बड़ा फैसला दिया है। अभी रिसेंटली जो है बारह ये जजेस के एसोसिएशन ने जो है एक प्ली फाइल करी थी Supreme Court के अंदर कि जज साहब प्लीज आप जो है हाई कोर्ट के अंदर जो जज का बैठने का मतलब जो जजेस की वैकेंसीज होती हैं उसके अंदर जो कोटा होता है उसका जो कोटा है वो 50% तक कर दीजिए। District judiciary में से हम जज साहब को पिक करें और हम हाई कोर्ट का जज बना दे। इसका जो रेशो है ना इसको आप बढ़ाकर 50% तक कर दीजिए। Supreme Court ने इसके ऊपर बिल्कुल तरह से मना कर दिया है, सॉरी भाई हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे और ना ही ऐसा प्रैक्टिकली हो सकता है, संविधान का भी ये उल्लंघन करने वाली बात होगी। यहां पे Supreme Court ने क्लियर तौर पे बोल दिया है कि हम ऐसा डायरेक्शन पास नहीं करेंगे कि 50% हाई कोर्ट के जजेस की जो कोटा है उसको भरने के लिए हम जो है District Judiciary में से 50% कोटा जो है हाई कोर्ट के जजेस का जो भरना है वो District Judiciary में से ले लो। सॉरी, यहां पे हमने पहले एक रूल बनाया हुआ है वन रेशो थ्री कि एक जज जो है हम पिक करेंगे District Judiciary से और तीन जज बनाने के लिए हाई कोर्ट के जज को हम पिक करेंगे बार के अंदर से। बार का मतलब वकीलों के अंदर से, जिनको हम एलिवेट करके हाई कोर्ट का जज बनाते हैं। क्लियर तौर पे यहां पे बोल दिया है कि can't direct that 50% high court जज should be from the district judiciary, but at least one ratio three should be from the judicial service. ये क्लियर तौर पे यहाँ पे Supreme Court ने क्लैरिफिकेशन दे दिया है। बहुत इंपॉर्टेंट, मैं आपके सामने सात क्वेश्चन रखूंगा। सात क्वेश्चन जो है अभी सामने रखे गए हैं Supreme Court के आगे। Supreme Court ने भी एमिकस क्यूरिया को बोला है, जिनका नाम है सीनियर एडवोकेट सिद्धार्थ भटनागर साहब, और जो काउंसिल है स्टेट गवर्नमेंट के और यूनियन गवर्नमेंट के और जो हाई कोर्ट है, इनको भी बोला है कि भाई इन सात क्वेश्चनों का हमारे को क्लैरिफिकेशन चाहिए। सबसे पहला क्वेश्चन है as to whether 10% quota reserve for limited departmental competitive examination, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं ना LDCE, for promotion to the higher judicial service cadre of district जज needs to be restored to 25% as determined by the court in the case of All India Judge Association and others uh, versus Union of India 2002 Supreme Court. तो यहाँ पे बोला है कि 10% से कोटा बढ़ा के हम क्या 25% करेंगे, जो हमारे को एक केस के अंदर भी रेफर करा गया था। अगर करेंगे तो बताइए भाई, करेंगे या नहीं करेंगे। पहला क्वेश्चन तो ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन ये as to whether the minimum qualifying experience for appearing in the aforesaid examination need to be reduced and if so for how many years. इसका मतलब ये है कि भाई आपको पता है ना कि आपको हायर judiciary का एग्जाम देना है या फिर आपको पब्लिक प्रोसिक्यूटर का एग्जाम देना है तो वहां पे सात साल का experience as an practising advocate आपके पास होना चाहिए। तो ये कह रहे हैं कि भाई इसका जो रिक्वायरमेंट है इसको क्या कम कर सकते हैं, अगर करेंगे तो कितना कम करेंगे या क्या नया रूल लेके आएंगे वगैरह वगैरह। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे सामने ये रखा गया है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे रखा गया है कि as to whether a quota needs to be reserve for meritorious candidates from the civil जज junior division to the civil जज senior division so that there is an uh, incentive for merits in the cadre of civil जज जूनियर डिवीजन। इसका मतलब ये है कि भाई हम जो है सिविल जज जूनियर डिवीजन के जो जज साहब होते हैं इनको जो है इनको प्रमोशन देके सिविल जज सीनियर डिवीजन जब हम बनाएंगे तो क्या इनको हम थोड़ा सा जल्दी बना सकते हैं, इनको इंसेंटिव के तौर पे कि भाई बढ़िया, ये बढ़िया जज है, सिविल जज जूनियर डिवीजन को इसको हमने पोस्ट दिया, एग्जाम क्लियर करा था इसने, तो अब ये बहुत बढ़िया काम कर रहा है, इसको जो है सिविल जज सीनियर डिवीजन बना दो। तो इंसेंटिव के तौर पर इनको इंसेंटिव प्रोवाइड कराने के लिए, क्योंकि अच्छा काम कर रहे हैं, तो अच्छा काम कर रहे हैं तो इनको सिविल जज सीनियर डिवीजन जब हम बनाएंगे तो इसके रिगार्डिंग जो हम इंसेंटिव कुछ यहां पे लगा सकते हैं कि अगर आप इतना जजमेंट पास बढ़िया कर दोगे तो हम आपको सिविल जज सीनियर डिवीजन जल्दी बना देंगे। तो इसके रिगार्डिंग कुछ ऐसा किया जा सकता है, कोई कोटा रिजर्व करा जा सकता है, अगर किया जा सकता है तो कैसे, ठीक है। चौथा क्वेश्चन ये है, if yes then what should be the percentage thereof and what should be the minimum experience as a civil जज जूनियर डिवीजन। तो अगर हम ये जो मैंने आपको थर्ड क्वेश्चन बताया है, तो अगर थर्ड क्वेश्चन के अंदर लॉजिक वाइज बात है, अगर आप ये बात मानते हो तो कितना एक्सपीरियंस सिविल जज सीनियर जूनियर डिवीजन के पास होना चाहिए सिविल जज सीनियर डिवीजन बनने के लिए, और उसको जो है क्या एक तरीके से परसेंटेज अपना स्कोर करना पड़ेगा अपना अच्छा काम कहलाने के लिए कि मैंने इतना परसेंट भैया अच्छा काम करा है, सौ में से पैंसठ परसेंट मैंने काम अच्छा करा है और मेरे पास दो साल का सिविल जज सीनियर जूनियर डिवीजन का एक्सपीरियंस है, अब मुझे भाई प्लीज सिविल जज सीनियर डिवीजन बना दीजिए, ठीक है। आपको पता होगा पांच से सात साल से दस साल भी लग जाते हैं सीनियर डिवीजन तक पहुंचने के लिए, ठीक है। अब फिफ्थ क्वेश्चन आता है कि as to whether the quota to be reserved for the aforesaid mentioned departmental examination in a particular year should be calculated on the cadre strength or on the number of vacancies occurring in the particular recruitment year. इसका मतलब यह है कि भाई कोई भी रिक्रूटमेंट हो रहा है तो जो हम एक्सपीरियंस कैलकुलेट करेंगे तो हम हमारे पास जितनी सीटें हैं खाली उसके बेसिस पे करेंगे, या फिर कोई एक लेजिटिमेट अलग तरीका होगा एक्सपीरियंस को कैलकुलेट करने का, प्रमोशन देने के लिए, एलिवेट करने के लिए। तो अगर हाँ ऐसा कुछ है तो वो बताइए, ठीक है। सिक्स क्वेश्चन यहां पे ये डिसाइड करा है as to whether some suitability test should be introduced while promoting the civil जज senior division to the cadre of district जज against the existing 65 quota for the promoting of the higher judicial service on the basis of uh, merit cum seniority। इसका मतलब ये है ना कि आप जब एक बार सिविल जज बन जाते हो सीनियर डिवीजन वाले, उसके अंदर सीजेएम भी इंक्लूडेड होता है, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट वही बन के आगे अपना District Judiciary में जाता है। तो यहाँ पे इन्होंने बोला है कि भाई देखो जब आप सीनियर डिवीजन सिविल जज को डिस्ट्रिक्ट जज के कैडर में लेकर आ रहे हो, यानी कि डिस्ट्रिक्ट जज बना रहे हो, हालांकि पहले वो असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट जज बनेंगे, एस जज जिसे बोलते हैं, तो अगर आप उन्हें बना रहे हो तो इस केस के अंदर जो भी पैंसठ परसेंट का जो कोटा है, तो इसके अलावा और कोई सीनियरिटी का कोटा लेके आओगे, कोई अदर कोई एक्सपीरियंस का कोटा लेके आओगे, कोई अदर कोई एक सुटेबिलिटी टेस्ट होगा जिससे हम ये जज कर पाएँगे कि ये जो सिविल जज सीनियर डिवीजन है इसको हम डिस्ट्रिक्ट जज बना सकते हैं, इसका ड्यूरेबिलिटी टेस्ट हमने करा है, ये पास हो चुका है, पैंसठ परसेंट के कोटा के अंदर भी ये आता है, तो ये हम करेंगे, कोई ऐसा ड्यूरेबिलिटी टेस्ट करेंगे, अगर करेंगे तो कैसे करेंगे, ये बताइए। सिक्स क्वेश्चन। सेवंथ क्वेश्चन अब आना लास्ट क्वेश्चन आता है, इसके अंदर बोला है कि as to whether the requirement of having minimum 3 years of practice for appearing in the examination of civil जज junior division which was done away by this court in the case of All India Judges Association and others, uh, needs to be restored and if so by how many years. इसका मतलब यह है कि पहले यहाँ पे बात हुई थी ना, बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने भी बात छेड़ी थी, केस भी डाला था कि यार एक बंदे को सिविल जज का एग्जाम देना है जूनियर डिवीजन का, जो एलएलबी करके आया है, एलएलबी करने के बाद भाई पढ़ाई लिखाई इसने अच्छी कर रखी है, इसने अपना एग्जामिनेशन का judiciary exam का फॉर्म आया, इसने फॉर्म भरा, प्रीलिम्स का पेपर दिया क्लियर करा, मेंस का पेपर दिया क्लियर करा, इंटरव्यू का पेपर दिया क्लियर करा, अब उसके बाद वो सिविल जज बन जाता है जूनियर डिवीजन के लिए। अब इसके बारे में एक मुद्दा छिड़ा था कि भाई आपको एग्जाम देने के लिए 3 साल का प्रैक्टिसिंग एडवोकेट का अपना एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है जी। अब इसके अंदर आप एग्जाम एकदम एलएलबी के बाद नहीं दे पाओगे, आपको देने के लिए 3 साल का एडवोकेट का प्रैक्टिसिंग एडवोकेट आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, जब भी आप जो है अपना, अ, पेपर दे पाओगे सिविल जज जूनियर डिवीजन का, ठीक है, इतनी सी बात थी। तो यहाँ पे बोला है कि भाई All India Judges Association and others के केस के अंदर Supreme Court ने इस बात को तो डिसएग्री कर दिया था कि नहीं भाई जुडिश-, अ, judiciary के अंदर आपको एग्जाम देना है सिविल जज जूनियर डिवीजन का, तो कोई भी तरह का एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं होगी। पहली बात, 3 साल का हम प्रैक्टिसिंग एडवोकेट का एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं कर रहे हैं, नहीं होना चाहिए ऐसा, इतनी बात हो गई है। तो यहाँ पे सेवंथ क्वेश्चन में बोला है कि अगर मान लेते हैं, इस बात को एग्री करते हो, इस रूल को रिस्टोर करते हो, 3 साल का प्रैक्टिसिंग एज एन एडवोकेट लगा देते हो, तो तब 3 साल ही रखोगे या 1 साल रखोगे, 2 साल रखोगे, कितना टाइम का रखोगे, ये भी क्लैरिफाई कर दीजिए। तो ये एमिकस क्यूरिया के सामने ये 7 क्वेश्चन पेश करके रखे हुए हैं कि एमिकस क्यूरिया, जिसका नाम है senior, uh, honourable senior advocate Siddharth Bhatnagar ji, और councils of the state government, union government और हाई कोर्ट का यहाँ पे सबका व्यू मांगा है Supreme Court, अ, के जजेस ने कि आप सभी लोग इसका अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताइए इन 7 क्वेश्चनों का। ये 7 क्वेश्चनों को डिटरमाइन करने के बाद हम फिर चर्चा करेंगे कि यार 50% कोटा करें ना करें, एलिवेशन, अ, बार में से करें ना करें, District Judiciary से करें ना करें, जूनियर डिवीजन को सीनियर डिवीजन में भेजे ना भेजे, सीनियर डिवीजन को डिस्ट्रिक्ट जज के कैडर में भेजे ना भेजे, कैसे भेजे, क्या क्या पॉइंट रेज होंगे, क्या क्या नहीं होंगे, सिविल जज का जूनियर डिवीजन का पेपर देना है, इसमें 3 साल की प्रैक्टिस करे ना करे। जब ही आगे चल के क्लैरिफिकेशन आएगा जब हमारे पास ये 7 क्वेश्चन हमने जो पेश करे हैं, एमिकस क्यूरिया रिपोर्ट बनाकर हमारे पास सबमिट करेगा, हमारे पास मतलब Supreme Court के जज साहब के सामने पेश करी जाएँगी, इसके बाद डिसीजन होगा। लेकिन अभी करंटली Supreme Court ने 50% कोटा को लागू करने से मना कर दिया गया है, वन रेस टू थ्री कोटा ही लागू रहेगा, जिसमें से एक जज हम हाईकोर्ट का जज जो है अपॉइंट करेंगे District Judiciary में से, 3 जज हम अपॉइंट करेंगे बार में से, यानी कि एडवोकेट्स में से एलिवेट करके इनको हाईकोर्ट का जज बनाया जाएगा। अभी क्लियर तौर पे यही रूल एप्लीकेबल करा है और ये 7 क्वेश्चन सामने पेश करके रखे हैं। तो आप लोगों का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? प्लीज सात क्वेश्चनों में से जो जो आपसे मैंने ये पेश करे गए हैं, तो आप लोग भी अपना लेजिटिमेट लोग हो, तो आप लोग भी लेजिटिमेट वकील हो, याद रखिएगा, लॉ स्टूडेंट हो, तो आपके पास भी पूरा अधिकार है इन क्वेश्चनों का जवाब देने का। तो कमेंट बॉक्स के अंदर अपना अपना दिमाग लगा के क्या एक लेजिटिमेट तरीके से लीगल हम प्रोफेशन के अंदर, judiciary के अंदर कैसे इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, तो आप लोग भी कमेंट बॉक्स के अंदर पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताइएगा, बहुत जरूरी है, याद रखना। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करके लोगों तक ये पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी है, बहुत जरूरी है, याद रखना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।